नमस्कार, Akhand Bharat से इंडिया सीरीज में आपका स्वागत है। इस the chronology of Indian kingdoms सतयुग से 20वीं शताब्दी सी की सीरीज में हम जानेंगे सतयुग से आज के इंडिया तक के साम्राज्यों का सफर। साथ ही हम जानेंगे इन साम्राज्यों की कुछ खास बातें और उनके समय में होने वाली कुछ महत्वपूर्ण घटनाएं और निर्माण। इस सीरीज का ये 27वां चैप्टर है। इसमें हम नौ सौ इक्यावन सी से नौ सौ उनासी सी के साम्राज्यों के विषय में जानेंगे। इस कालखंड में तैलप ने पश्चिमी चालुक्य साम्राज्य की स्थापना की थी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये चैप्टर। इस सीरीज में बताई जानकारी और चित्र विभिन्न किताबों व वेबसाइट से एकत्रित करी गई हैं। इन सभी का सत्यापन हर पृष्ठ के नीचे दिए गए विवरण से किया जा सकता है। इसको बनाने में जो जानकारी और चित्र दिखाए गए हैं, हम उन सभी पुस्तक व वेबसाइट के लेखक और प्रकाशकों को इसके लिए पूरा श्रेय देते हैं व उनका आभार और हार्दिक धन्यवाद करते हैं। भज्जी रियासत 10वीं शताब्दी सी से उन्नीस सौ सैंतालीस सी तक रहा। वहां की राजधानी हिमाचल प्रदेश में सुनी थी। उदयपाल यहाँ के पहले राजा थे और रामचंद्र पाल सिंह अंतिम राजा थे। यहाँ के राजा भारतीय उपमहाद्वीप मूल के निवासी थे और हिंदू धर्म को मानते थे। वह ब्रिटिश भारत की एक रियासत थे। भज्जी रियासत के पहले कुटलेहर रियासत आए थे। भज्जी रियासत के बाद नेपाल साम्राज्य आया था। इनकी स्थापना 10वीं शताब्दी में कुटलेहर राज के राजा के एक छोटे भाई ने की थी। 1803 सी से 1815 सी के दौरान यह नेपाल साम्राज्य के गोरखाओं ने इन पर कब्जा कर लिया था। 1815 सी में वह ब्रिटिश साम्राज्य कंपनी राज के संरक्षित राज बन गए। उन्नीस सौ सैंतालीस सी में इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पर हस्ताक्षर कर वह भारत गणराज्य में सम्मिलित हुए। Khaneti रियासत 10वीं शताब्दी सी से उन्नीस सौ सैंतालीस सी तक रहा। वहां की राजधानी हिमाचल प्रदेश में Khaneti देवरी थी। उगानचंद यहाँ के पहले राजा थे और अमोक Chand अंतिम राजा थे। यहाँ के राजा भारतीय उपमहाद्वीप मूल के निवासी थे और हिंदू धर्म को मानते थे। वह ब्रिटिश भारत की एक रियासत थे। Khaneti रियासत के बाद भारत गणराज आया। वे बुशहर रियासत के सहायक राज्य थे। 1803 सी से 1815 सी तक उन पर नेपाल साम्राज्य के गोरखाओं का कब्जा था। उन्नीस सौ सैंतालीस में इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पर हस्ताक्षर कर वह भारत गणराज्य में सम्मिलित हुए। Bhadrawah रियासत 10वीं शताब्दी सी से 1821 सी तक रहा। वहां की राजधानी जम्मू और कश्मीर में Bhadrawah थी। धारीपाल यहाँ के पहले राजा थे और पहाड़चंद अंतिम राजा थे। यहाँ के राजा भारतीय उपमहाद्वीप मूल के निवासी थे और हिंदू धर्म को मानते थे। Bhadrawah रियासत के बाद जम्मू और कश्मीर रियासत आया था। उन्हें भदेर काशी राज भी कहा जाता था। अठारह सौ इक्कीस में उन्हें चंबा रियासत में मिला लिया गया। अठारह सौ पैंतालीस में उन्हें जम्मू रियासत में मिला लिया गया। अठारह सौ छियालीस में उन्हें जम्मू और कश्मीर रियासत को सौंप दिया गया था।
काम्बोज पाल राजवंश दसवीं शताब्दी सी से ग्यारहवीं शताब्दी सी तक रहा। वहां की राजधानी प्रियंगु में थी, जिसकी पहचान नहीं हो सकी है। राज्यपाल यहाँ के पहले राजा थे और धर्मपाल अंतिम राजा थे। यहाँ के राजा भारतीय उपमहाद्वीप मूल के निवासी थे और हिंदू धर्म को मानते थे। काम्बोज पाल राजवंश के पहले पाल साम्राज्य आए थे। काम्बोज पाल राजवंश के बाद मध्यकालीन चोल साम्राज्य आया था। काम्बोज पाल राजवंश के शासकों के पूर्वज पश्चिम से गुर्जर प्रतिहार राजवंश के साथ आए थे और उन्हें उत्तर पूर्व सीमा की रक्षा सौंपी गई थी। गुर्जर प्रतिहार राजवंश के पतन के बाद और बाद में पाल साम्राज्य के दौरान वे वहीं रहे और पाल साम्राज्य के पतन के बाद उन्होंने काम्बोज पाल राजवंश के स्वतंत्र राज्य की स्थापना की। ग्यारहवीं शताब्दी में अंतिम राजा धर्मपाल को मध्यकालीन चोल साम्राज्य ने हराया था। Khamag Mongol दसवीं शताब्दी सी से बारह सौ छह सी तक रहा। वहां की राजधानी मंगोलिया में खेरलेन नदी के पास अज्ञात जगह थी। डोबू मर्जन यहाँ के पहले राजा थे और तेमुजिन या चंगेज खां अंतिम राजा थे। यहाँ के राजा मंगोल मूल के निवासी थे, सनमाही और टेंगरिज्म धर्म को मानते थे और उनकी भाषा मध्यकालीन मंगोल थी। Khamag Mongol के पहले लियाओ राजवंश और प्रोटो मंगोल आए थे। Khamag Mongol के बाद मंगोल साम्राज्य आया था। डोबू मर्जन बोटे चीनो, जिनका जन्म 640 सी में हुआ था और गुआ मराल की ग्यारहवीं पीढ़ी के वंशज थे। 900 सी के दौरान बोडंचर मुनखग का जन्म एक मंगोल जनजाति में हुआ था, जो मंगोलिया के पूर्वोत्तर में बुरखान खलदुन पर्वत के आसपास स्थित था। बोडंचर मुनखग ने बोर्जिन कबीले की शुरुआत की। इस कबीले ने सदियों तक अनेकों मंगोल के शासक दिए। लियाओ राजवंश के पतन के बाद उन्होंने मंगोलिया और मंचूरिया में सबसे उपजाऊ भूमि में से एक पर कब्जा कर लिया। खाबुल खान, जिन्होंने 1120 सी से ग्यारह सौ अड़तालीस सी के दौरान शासन किया, बोरजिगिन कबीले के प्रमुख थे। उनके वंश में मंगोल साम्राज्य के संस्थापक चंगेज खान का जन्म हुआ। खाबुल खगन Khamag Mongol परिसंघ के पहले ज्ञात खान थे। उनके पिता तुम्बिनाई सितसेन थे, जिनका नाम तुमेन खान भी था, जो अपने एक बेटे और चंगेज खान के पूर्वज के माध्यम से तैमूर साम्राज्य के संस्थापक तैमूर लेन के प्रत्यक्ष पूर्वज थे। ग्यारह सौ इकहत्तर सी में राजा येसुगेई को तातार द्वारा जहर दिया गया था। तातार मध्य एशिया में बिखरे हुए जाति समूह है, जो खानाबदोश समूह तुर्क से संबंधित है। तुर्क वे लोग थे जो मध्य एशिया में मुख्य रूप से मंगोलिया में अर्ध खानाबदोश जीवन शैली जीते थे। चीन के उत्तर और पश्चिम में छठवीं शताब्दी की शुरुआत में थे।
राजा येसुगोई का बेटा तेमुजिन अपने पिता की स्थिति को बोरजिगिन के नेता के रूप में दावा करने का प्रयास करता है, लेकिन उनकी युवावस्था के कारण उन्हें अस्वीकार कर दिया जाता है। बहुत कठिनाई के बाद तेमुजिन ने मंगोल योद्धाओं के एक छोटे समूह की कमान संभाली। उन्होंने कैरेत जनजाति के तोगरिल खान का पक्ष लिया और अपनी सेना को एक शक्तिशाली सेना बनाया। बाद में बारह सौ छह सी में उन्होंने चंगेज खान की उपाधि ली और मंगोल साम्राज्य की शुरुआत की। चंगेज खान ने बाद में तातार का विश्वास हासिल किया, जो मंगोल साम्राज्य में उसकी सेना का हिस्सा बन गए। चंगेज खान की वंशावली यह है। वे मूल रूप से पूर्वी चीन और मंगोलियाई मूल के थे और उन्हें मंगोल कहा जाता था। बाद में जब वे तुर्क लोगों के साथ मध्य एशिया में बस गए तो उन्हें तुर्को मंगोल कहा जाने लगा। गढ़ का Gond साम्राज्य दसवीं शताब्दी सीई से सत्रह सौ इक्यासी सीई तक रहा। वहां की राजधानी मध्य प्रदेश में जबलपुर, जिसे पहले गढ़ा कहते थे, Singorgarh, Chouragarh, रामनगर और मंडला थी। जादव राय या जटवा यहाँ के पहले राजा थे और सुमेध शाह अंतिम राजा थे। यहाँ के राजा भारतीय उपमहाद्वीप मूल के निवासी थे, हिंदू धर्म को मानते थे और संस्कृत और गोंडवानी उनकी भाषा थी। गढ़ का Gond साम्राज्य के पहले त्रिपुरी के कलचुरी और रत्नपुर के कलचुरी आए थे। गढ़ का Gond साम्राज्य के बाद हैदराबाद रियासत और ओरछा रियासत आया था। गोंडवाना का अर्थ है गोंडों द्वारा बसा हुआ देश। गोंडवाना साम्राज्य भारत के गोंडवाना क्षेत्र में शासक राज्य था, जिसमें प्रमुख रूप से चार राज्य शामिल थे। चंद्रपुर का Gond साम्राज्य, गढ़ का Gond साम्राज्य, खेरला का Gond साम्राज्य, Devgarh का Gond साम्राज्य। इन्हें जबलपुर का गढ़ साम्राज्य, जबलपुर का गढ़ कटांग साम्राज्य, गढ़ साम्राज्य गोंडवाना, गढ़ मंडला और गोंडवाना साम्राज्य भी कहा जाता था। पहले Gond राजा जाधव राय ने त्रिपुरी के कलचुरियों के दरबार में काम किया। कलचुरी राजा को हटाने के बाद वह राजा बना। पंद्रह सौ पचासी में राजा दलपत शाह की मृत्यु हो गई। उनके पुत्र वीर नारायण बहुत छोटे थे, इसलिए उनकी पत्नी रानी दुर्गावती ने गढ़ा राज का शासन संभाला। पंद्रह सौ चौसठ सी में मुगल साम्राज्य के जनरल ख्वाजा अब्दुल मजीद आसफ खान ने गढ़ साम्राज्य पर हमला किया। रानी दुर्गावती लड़ी, घायल हुई और होश खो बैठी। होश में आने पर उसने जब समझा कि हार निकट है, तभी उन्होंने अपना खंजर निकाला और खुद को मार डाला। गोंडों को मुगल साम्राज्य की आधिपत्य स्वीकार करने के लिए मजबूर किया जाता है।
हृदय शाह, जिन्होंने सोलह सौ बावन सी से सत्रह सौ चार सी तक शासन किया, इस्लाम अपनाने वाले पहले Gond राजा थे, लेकिन उनके उत्तराधिकारी ने हिंदू धर्म का पालन करना जारी रखा। सत्रह सौ तिरपन सी में उन्हें हैदराबाद रियासत के निजाम द्वारा कब्जा कर लिया गया था। सत्रह सौ इक्यासी सी में उन पर मराठा साम्राज्य द्वारा कब्जा कर लिया गया था। अठारह सौ अठारह सी में उन्हें सीता बुल्दी की लड़ाई के बाद ब्रिटिश साम्राज्य कंपनी राज ने उन पर कब्जा कर लिया था। उनके शासनकाल के प्रमुख निर्माण जबलपुर में ग्यारह सौ सोलह सी का Madan Mahal किला, सिंगरमपुर दमोह में ग्यारह सौ सोलह सी का Singorgarh किला, नरसिंहपुर में सोलहवीं शताब्दी सी का Chouragarh किला, जबलपुर में सोलह सौ सड़सठ सी का Moti Mahal, Devgarh में अठारहवीं शताब्दी सी का Devgarh किला। Chand साम्राज्य दसवीं शताब्दी सी से सत्रह सौ इक्यानवे सी तक रहा। वहां की राजधानी उत्तराखंड में चंपावत, अल्मोड़ा, जिसे पहले राजपुर या आलमनगर या खगमार कहते थे, थी। सोमचंद यहाँ के पहले राजा थे और महेंद्र Chand अंतिम राजा थे। यहाँ के राजा भारतीय उपमहाद्वीप मूल के निवासी थे, हिंदू धर्म को मानते थे और कुमाऊनी, दोतियाली और संस्कृत उनकी भाषा थी। Chand साम्राज्य के पहले कुनिन साम्राज्य और कत्यूरी साम्राज्य आए थे। Chand साम्राज्य के बाद नेपाल साम्राज्य आया था। उन्हें कुमाऊं साम्राज्य या कूर्मांचल राज भी कहा जाता था। संस्थापक शासक सोमचंद कन्नौज से आए थे। सोलह सौ पैंतीस सी में मुगल साम्राज्य के शाहजहां ने कुमाऊं पर हमला किया, लेकिन हार गया। सत्रह सौ इक्यावन सी में नेपाल साम्राज्य के गोरखाओं ने कुमाऊं पर आक्रमण किया और 24 वर्षों तक उन पर शासन किया। अठारह सौ चौदह सी से अठारह सौ सोलह सी के एंग्लो नेपाल युद्ध के बाद नेपाल साम्राज्य ने सिक्किम, दार्जिलिंग, कुमाऊं, गढ़वाल और पश्चिमी तराई क्षेत्र ब्रिटिश साम्राज्य कंपनी राज से हार गए और इन्हें खो दिया। उनके शासनकाल के प्रमुख निर्माण चंपावत में आठवीं शताब्दी सी का मानेश्वर मंदिर, चंपावत में नागनाथ मंदिर, चंपावत में दसवीं शताब्दी सी का राजबंगा किला, चंपावत में दसवीं शताब्दी सी से बारहवीं शताब्दी सी का बालेश्वर मंदिर, अल्मोड़ा में ग्यारहवीं शताब्दी सी का नंदा देवी मंदिर, बिनसर में सोलहवीं शताब्दी सी का बिनेश्वर महादेव मंदिर, बागेश्वर में सोलह सौ दो सी का बागनाथ मंदिर, भीमताल में सत्रहवीं शताब्दी सी का भीश्वर महादेव मंदिर, अल्मोड़ा में सत्रहवीं शताब्दी सी का गोलू देवता मंदिर। Bhadanaka साम्राज्य 955 सी से ग्यारह सौ बयासी सी तक रहा। वहां की राजधानी राजस्थान में Bayana, जिसे पहले त्रिभुवन नगरी कहते थे, थी।
यहाँ के अंतिम राजा कुंवरपाल द्वितीय थे। यहाँ के राजा भारतीय उपद्वीप मूल के निवासी थे और हिंदू धर्म को मानते थे। Bhadanaka साम्राज्य के बाद शाकंभरी के चहमान आए।
उन्हें भडाना गुर्जर साम्राज्य या भयानयस भी कहा जाता था। ग्यारह सौ बयासी सीई में शाकंभरी के चाहमन के पृथ्वीराज तृतीय ने इन्हें अपने अधीन कर लिया था।
ग्यारह सौ छियानवे सी में इन पर गोरी राजवंश के मोहम्मद गोरी ने कब्जा कर लिया था। कमान में एक हजार अठारह सी का चौरासी खंबा मंदिर को आदि वृंदावन भी कहा जाता है और माना जाता है कि यह एक ऐसा स्थान है जहां भगवान श्री कृष्ण अपने बचपन के दौरान रहे थे। इसे गजनवी साम्राज्य के गजनवी द्वारा नष्ट कर दिया गया था। उनके शासनकाल के प्रमुख निर्माण भरतपुर में नौ सौ छप्पन सी का लक्ष्मण सेन द्वारा निर्मित उषा मंदिर, Bayana में एक हजार तैतालीस सी का विजयपाल द्वारा निर्मित Bayana किला, जिसे विजयगढ़ किला भी कहते हैं, Tahanagarh में ग्यारहवीं शताब्दी सी का Tahanagarh किला, जिसे तीमनगढ़ किला भी कहते हैं, इसे बारह सौ चौवालीस सी में पुनर्निर्मित किया गया था।
गोवा के कादम 960 सीई से 1327 सीई तक रहे। वहां की राजधानी गोवा में चंदोर, जिसे पहले चंद्रपुर कहते थे, और तिसवाड़ी, जिसे पहले गोपक पटना कहते थे, थी। शशदेव प्रथम या कंटकाचार्य यहाँ के पहले राजा थे और कामदेव अंतिम राजा थे।
यहाँ के राजा भारतीय उपमहाद्वीप मूल के निवासी थे, हिंदू धर्म को मानते थे और कन्नड़ उनकी भाषा थी। गोवा के कादम के पहले सिल्हारा राजवंश आए थे। गोवा के कादम के बाद दिल्ली सल्तनत तुगलक राजवंश आया था। पांच सौ पचास सी के बाद बनवासी के कादम ने बादामी के चालुक्य और राष्ट्रकूट राजवंश के एक जागीरदार के रूप में शासन किया। बाद में वे अलग हो गए और फिर से नए साम्राज्य के रूप में उभरे। गोवा के कादम ने नौ सौ साठ सी से तेरह सौ दस सी तक शासन किया। हंगल के कादम ने नौ सौ अस्सी सी से तेरह सौ सैंतालीस सी तक शासन किया। गोवा के कादम ने सिल्हारा राजवंश के क्षेत्रों पर कब्जा कर लिया और अपना शासन शुरू किया। तेरह सौ बारह सी में दिल्ली सल्तनत खिलजी राजवंश के जनरल मलिक काफूर ने गोवा पर आक्रमण किया। ऐसा माना जाता है कि इस आक्रमण में उसने गोपाक पट्टन शहर को नष्ट कर दिया। तेरह सौ सत्ताईस सी में दिल्ली सल्तनत तुगलक राजवंश के मोहम्मद बिन तुगलक ने उन्हें अपने कब्जे में ले लिया। उनके शासनकाल के प्रमुख निर्माण तांबड़ी सुरला में बारहवीं शताब्दी सी का महादेव मंदिर उनके शासनकाल के दौरान बनाया गया था। अन्य सभी मंदिरों को मुस्लिम और पुर्तगाली शासकों ने नष्ट कर दिया था।
मीणा साम्राज्य नौ सौ सड़सठ सीई से तेरह सौ बयालीस सीई तक रहा। वहां की राजधानी राजस्थान में दौसा थी। चंदा मीणा यहाँ के पहले राजा थे। यहाँ के राजा भारतीय उपमहाद्वीप मूल के निवासी थे और हिंदू धर्म को मानते थे। मीणा साम्राज्य के पहले शायद Matsy साम्राज्य आया था। मीणा साम्राज्य के बाद बूंदी रियासत और जयपुर रियासत आया था।
वे भगवान विष्णु के Matsy अवतार के वंश और Matsy साम्राज्य के वंशज होने का दावा करते हैं।
राजा एलन सिंह ने नौ सौ सड़सठ सीई से पहले आमेर की स्थापना की थी। राजपूतों ने मीणाओं पर आक्रमण कर उन पर विजय प्राप्त की। एक हजार छत्तीस सीई में आमेर को कछवाहा राजपूतों द्वारा कब्जा कर लिया गया और जयपुर राज बन गया। ग्यारह सौ उनतीस सीई में धुंधार पर कछवाहा राजपूतों ने कब्जा कर लिया था। तेरह सौ बयालीस सीई में बूंदी पर राव देवा ने कब्जा कर लिया था। उनके शासनकाल के प्रमुख निर्माण आमेर में अंबिकेश्वर महादेव मंदिर। लाट के चालुक्य नौ सौ सत्तर सीई से एक हजार सत्तर सीई तक रहा। वहां की राजधानी गुजरात में भरूच थी। बरप्पा यहाँ के पहले राजा थे और त्रिलोचन पाल अंतिम राजा थे। यहाँ के राजा भारतीय उपमहाद्वीप मूल के निवासी थे और हिंदू धर्म को मानते थे। लाट के चालुक्य के पहले पश्चिमी चालुक्य साम्राज्य आया था। लाट के चालुक्य के बाद गुजरात के चालुक्य आया था।
लाट क्षेत्र माही नदी और किम नदी के बीच का क्षेत्र था और इसका प्रमुख शहर भरूच था।
चालुक्य ने छठवीं और बारहवीं शताब्दी के बीच दक्षिणी और मध्य भारत पर शासन किया। तीन निकट से संबंधित लेकिन भिन्न राजवंश ये थे बादामी या वातापी चालुक्य, जागीरदार में नवसारिका के चालुक्य शामिल है, पूर्वी या वेंगी चालुक्य,
पश्चिमी या कल्याणी चालुक्य, जागीरदार में लाट के चालुक्य शामिल हैं। संस्थापक शासक बरप्पा पश्चिमी चालुक्य साम्राज्य के एक सेनापति थे जिन्हें लाट क्षेत्र का राज्यपाल बनाया गया था। एक हजार चौहत्तर सी में गुजरात के चालुक्य ने उन पर कब्जा कर लिया।
पश्चिमी चालुक्य साम्राज्य नौ सौ तिहत्तर सी से ग्यारह सौ नवासी सी तक रहा। वहां की राजधानी कर्नाटक में मलखेड़, जिसे पहले मानिखेत कहते थे, और Basavakalyana, जिसे पहले कल्याणी कहते थे, थी। तैलप द्वितीय यहाँ के पहले राजा थे और सोमेश्वर चतुर्थ अंतिम राजा थे। यहाँ के राजा भारतीय उपमहाद्वीप मूल के निवासी थे, हिंदू धर्म को मानते थे और कन्नड़ और संस्कृत उनकी भाषा थी। पश्चिमी चालुक्य साम्राज्य के पहले राष्ट्रकूट राजवंश, सिलहारा राजवंश और दक्षिण कोंकण के सिलहारा आए थे। पश्चिमी चालुक्य साम्राज्य के बाद होयसल साम्राज्य, काकतीय राजवंश, सेवना यादव राजवंश, लाट के चालुक्य, हंगल के कादम्ब, शायद वेनूर के अजीला राजवंश और कल्याणी के कलचुरी आए थे। चालुक्य ने छठवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच दक्षिण और मध्य भारत पर शासन किया। तीन निकट से संबंधित लेकिन भिन्न राजवंश थे बादामी या वातापी चालुक्य, जो कि जागीरदार में नवसारिका के चालुक्य शामिल हैं, पूर्वी या वेंगी चालुक्य,
पश्चिमी या कल्याणी चालुक्य जागीरदार में लाट के चालुक्य शामिल हैं। उन्हें कल्याणी चालुक्य भी कहा जाता था।
संस्थापक शासक तैलप द्वितीय ने शुरू में राष्ट्रकूट राजवंश के एक जागीरदार के रूप में शासन किया। मालवा के परमार के आक्रमण के साथ राष्ट्रकूट राजवंश की शक्ति में गिरावट आई। तैलप द्वितीय ने राष्ट्रकूट राजवंश को उखाड़ फेंका और पश्चिमी चालुक्य साम्राज्य की स्थापना की। ग्यारह सौ नवासी सी में अंतिम शासक सोमेश्वर चतुर्थ ने अपना पूरा क्षेत्र होयसल साम्राज्य, काकतीय राजवंश और सेउना यादव राजवंश के हाथों खो दिया। मंदिर वास्तुकला की गणक शैली, जिसे पश्चिमी चालुक्य वास्तुकला के रूप में भी जाना जाता है, उनके शासनकाल के दौरान शुरू हुई। इस शैली को जटिल मूर्तिकला के साथ अलंकृत स्तंभों द्वारा चिन्हित किया गया। उनके शासनकाल के प्रमुख निर्माण बागलकोट में सातवीं शताब्दी ईस्वी का पट्टाडकल मंदिर परिसर, विजयवाड़ा में दसवीं शताब्दी ईस्वी का कनक दुर्गा मंदिर, Gooty में दसवीं शताब्दी ईस्वी का Gooty किला, यादगीर में दसवीं शताब्दी ईस्वी का यादगीर किला, नौ सौ तिहत्तर सी का Basavakalyana किला, बालगली में नौ सौ सतासी सी का कालेश्वर मंदिर, लक्कुंडी में एक हजार सात सी का ब्रह्मा जिनालय, लक्कुंडी में एक हजार तीस सी का नन्नेश्वर मंदिर, अन्नीगेरी में एक हजार पचास सी का अमृतेश्वर मंदिर, हंगल हावेरी में एक हजार पचास सी का तारकेश्वर मंदिर, सेदाम गुलबर्गा में ग्यारहवीं शताब्दी सी का पंचलिंगेश्वर मंदिर, गटक में ग्यारहवीं शताब्दी सी का त्रिकुटेश्वर मंदिर, हावेरी में ग्यारहवीं शताब्दी सी का गैलागेश्वर मंदिर, लक्ष्मेश्वर में ग्यारहवीं शताब्दी सी का सोमेश्वर मंदिर, जलासंगी में ग्यारहवीं शताब्दी सी का ईश्वर मंदिर, नारायणपुरा Basavakalyana बीदर में ग्यारहवीं शताब्दी सी का शिव मंदिर, हुली पारसर पारसगढ़ बेलगांव में ग्यारहवीं शताब्दी सी का पंचलिंगेश्वर मंदिर, चौदह दानपुरा में ग्यारहवीं शताब्दी सी का श्री मुक्तेश्वर मंदिर, हायर हदगिल में एक हजार सत्तावन सी का कलेश्वर मंदिर, बल्ली गवी में एक हजार सत्तर सी का केदारेश्वर मंदिर, बल्ली गवी में एक हजार सत्तर सी का त्रिपुरांतका मंदिर, नीलगुंडा हरपनहल्ली में एक हजार पचहत्तर सी का भीमेश्वर मंदिर, अमली हगरी बोमनहल्ली में एक हजार तिरासी सी का कलेश्वर मंदिर, उंकल में एक हजार पिचासी सी का चंद्रमौलेश्वर मंदिर, लक्कुंडी में एक हजार सतासी सी का काशीवेश्वर मंदिर, कुबातुर में ग्यारह सौ सी का केताभेश्वर मंदिर, इटागी में ग्यारह सौ बारह सी का महादेव मंदिर, अमरगोल में बारहवीं शताब्दी सी का बनशंकरी मंदिर, बांकापुर में बारहवीं शताब्दी सी का नागरेश्वर मंदिर, दम्मल में बारहवीं शताब्दी सी का डोडा बसप्पा मंदिर, कुरुवट्टी में बारहवीं शताब्दी सी का मल्लिकार्जुन मंदिर, बादामी में बारहवीं शताब्दी सी का उत्तर भूतनाथ मंदिर समूह, हावेरी में बारहवीं शताब्दी सी का सिद्धेश्वर मंदिर, हंगल हावेरी में बारहवीं शताब्दी सी का बिल्लेश्वर मंदिर, तिलवल्ली हनागल में तेरहवीं शताब्दी सी का संथेश्वर मंदिर। Ghaznavid साम्राज्य नौ सौ सतहत्तर सी से ग्यारह सौ छियासी सी तक रहा। वहां की राजधानी अफगानिस्तान में गजनी और पाकिस्तान में लाहौर थी। अबू मंसूर सबुक तिगिन यहाँ के पहले राजा थे और खुसरो मलिक अंतिम राजा थे। यहाँ के राजा तुर्किक मूल के निवासी थे, इस्लाम सुन्नी धर्म को मानते थे और फारसी, अरबी और तुर्की उनकी भाषा थी। Ghaznavid साम्राज्य के पहले सफारी राजवंश, सामानी राजवंश, फरीगुनिड राजवंश, हब्बारी राजवंश, हिंदूशाही राजवंश और लाविक राजवंश आए थे। Ghaznavid साम्राज्य के बाद गोरी राजवंश, सेलजुक साम्राज्य और सिस्तान के नासी राजवंश आए थे। वे तुर्किक मामलुक, जो कि एक गुलाम या गैर अरब मूल के एक फारसी मुस्लिम राजवंश थे। सबुक तिगिन सामानी साम्राज्य के तहत गजनी के एक तुर्क गुलाम गवर्नर अल्पतेगिन का एक तुर्क गुलाम था। सबुक तेगिन ने अपने गुरु अल्पतेगिन की बेटी से शादी की और बाद में राज्यपाल बनने में सफल हुआ। सबुक तेगिन के पुत्र महमूद गजनी ने सामानी साम्राज्य से स्वतंत्रता की घोषणा की। Ghaznavid साम्राज्य इस्लाम को भारतीय उपमहाद्वीप में फैलाने वाला पहला साम्राज्य था। महमूद गजनी ने सबसे पहले सुल्तान की उपाधि का प्रयोग किया था। वह निर्दयी अत्याचारी था जिस पर वह अत्याचार करता था उस हिंदू आबादी से बहुत नफरत करता था। उसने न केवल शहरों को लूटा बल्कि उसने हिंदू पवित्र वस्तुओं और मंदिरों को भी नष्ट कर दिया। एक हजार आठ सी में महमूद गजनी ने छाछ की लड़ाई में हिंदू शाही राजवंश को परास्त किया। एक हजार चौदह सी में महमूद गजनी ने थानेश्वर शहर को लूट लिया, जहां उसने चक्र स्वामी नामक हिंदू मंदिर की मूर्तियां और जुगसोम की मूर्ति को लूट लिया और उसे गजनी शहर में पैरों के नीचे रौंदने के लिए भेज दिया और दो लाख बंदियों और बहुत सी संपत्ति भी साथ ले गया। एक हजार सत्रह सी में Ghaznavid साम्राज्य के महमूद गजनी ने ईरान के विद्वान अल बिरूनी को अपना दरबारी ज्योतिष बनाया। अल बिरूनी और भारत में उसके आक्रमणों पर महमूद गजनी के साथ अल बिरूनी ने तारीख अल हिंद नामक भारतीय संस्कृति पर एक ग्रंथ लिखा। एक हजार अठारह सी में महमूद गजनी ने मथुरा के सबसे अमीर भारतीय शहर को बेरहमी से लूटा, तबाह किया, अपवित्र और नष्ट कर दिया। छब्बीस दिनों की अवधि के दौरान मंदिर की सभी मूर्तियों को जला दिया गया था और नष्ट कर दिया गया था। लूट के सोने और चांदी को पिघलाकर ले जाया गया और शहर को जला दिया गया। उसने मथुरा में केशवदेव मंदिर को भी नष्ट कर दिया। एक हजार अठारह सी में महमूद गजनी ने गुर्जर प्रतिहार राजवंश की राजधानी कन्नौज पर कब्जा कर लिया और फिर चंदेलों का सामना किया, जिनसे उन्होंने संरक्षण राशि का भुगतान प्राप्त किया। महमूद गजनी ने एक हजार इक्कीस सी में मेरठ पर हमला किया, एक हजार तेईस सी में ग्वालियर पर और कांगड़ा और ज्वालामुखी के मंदिरों को नष्ट कर दिया। एक हजार चौबीस सी में महमूद गजनी ने गुजरात के प्रभास पाटन में सोमनाथ मंदिर को नष्ट कर दिया। एक हजार पच्चीस सी में महमूद गजनी ने सोमनाथ मंदिर पर हमला किया और शिवलिंग पर हथौड़ों से वार किया और दो करोड़ दीनार की संपत्ति लूट ले गया। उसने मोढेरा में सूर्य मंदिर को भी नष्ट कर दिया। एक हजार छब्बीस सी में महमूद गजनी ने कीमती रत्नों को लूट लिया और संपत्ति जला दी। लूटपाट के बाद गुजरात के प्रभास पाटन में सोमनाथ मंदिर को नष्ट कर असंख्य तीर्थयात्रियों का वध कर दिया। ग्यारह सौ छियासी सी में अंतिम शासक खुसरो मलिक और उनके बेटे को गौरी राजवंश द्वारा पकड़ लिया गया और उन्हें घोर ले जाया गया और कैद कर लिया गया, जिससे गजनबी साम्राज्य का अंत हुआ। उनका युद्ध और प्रशासन शैली। उन्होंने अफगानिस्तान के बोस्त, जिसे अब लश्कर गाह कहते हैं, में एक नया बड़ा सैन्य प्रशिक्षण केंद्र स्थापित किया। उन्होंने युद्ध में हाथियों का उपयोग करने वाली पहली मुस्लिम सेना विकसित की, जिसमें हाथियों को उनके मोर्चों पर कवच द्वारा संरक्षित किया गया था। उन्होंने अपनी मूल तुर्की स्टेपी पृष्ठभूमि के बजाय फारसी प्रशासनिक और सांस्कृतिक तरीके अपनाए। उनके शासनकाल के प्रमुख निर्माण। गजनी अफगानिस्तान में एक हजार एक सौ अठारह सी से ग्यारह सौ सत्तावन सी के, की गजनी की मीनारें।
इसके साथ ही इस सीरीज का ये चैप्टर समाप्त होता है। मिलते हैं एक नए चैप्टर में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।